गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आज मैं आपको एक साइंस का चाप्टर पढ़ाऊंगा जो कि है बायो का चाप्टर टू कंपोनेंट्स अफूड यह चाप्टर कंपोनेंट्स मादा फूड के पार्ट्स के बारे में इसमें पढ़ेंगे कार्वो हैड्रेट्स और उसके आप प्रोटीन और अब पढ़ेंगे विटामिन्स, मिनरल्स, रफ इजन, डाइट्री फाइबर, वटर, बैलेंस डायट, डाइफीसियंसे, डिसीज्स और डाइफीसियंसी और प्रोटीन, डाइफीसियंसी और विटामिन और बहुत कुछ पर एक वीडियो में नहीं आज हम सिर कॉंपोनेंट औफ फूड कार्भॉहट्रेट और फैट पढ़ेंगे बस चलिए अपना चैप्रेट शुरू कर देते है तो सबसे पहले हम पढ़ते है रूबी एज बेक्ट एन एपल पाई फॉर हर सिस्टर आइडेंटिफाय दा में न्यूट्रियेंट प्रिजेंट इन इच में क्या होता है आप सब ऻुक जानते है यह ज्यादा फ्रोटीन जो नहीं जानते है और थो कि अब आप देखींगे फ्लॉर मंतल अठा में क्या होता है कार्भॉहाइड्रेट यह भी आपने सुना होगा कि फ्लॉर में होता है carbohydrate होता है फिर बटल में fat वह हो तो आप सब ही जानते हैं और शुगर में होता है carbohydrate और carbohydrate के मैंने आपको बता होगा अभी पहले ही बता दो carbohydrate है उसके खुड टू-पार्ट से एक टू-पार्ट मना पहला पार्ट जाता है शुगर आप अभी देख लिए शुगर और स्टार्ट शुगर भी तैसे मीठा होते उसी तरीके से तो हम लिख देंगे आप कार्बो आट्रेड और अब यह में पूछ रहा है क्या एपल्स की उसमें विटामिन और मिर्नल होती है अब यह पूछ रहा है क्या हमने कोई निट्रियोंट सॉरी निट्रियोंट मिस्किया निट्रियोंट यह यह नो आप लिख सकते हैं आप बाधेंगे उसके इमपोर्टेंस और इसके बारे मेंगे शबसे बस्की अपूरेंस अब जो देप गाइंगे उसके इमपोर्तेंस और उसके बारे में। and health healthy body function there are six main components present in food carbohydrate fat protein vitamin mineral and roughage or dietary fiber the nutrient fulfills different need of the body समझे चलिया मैं समझा देता हूँ component of food मतलब food food के components जो nutrients होता है न वो हमारे मतलब जो हमें चलिया होता है न खाने के लिए power के लिए वो फुल्फिल करता है और हमारे body के लिए function के लिए और growth के लिए भी component of food nutrients यूज आते हैं तो यह मतलब 6 main चीजें होती है component of food में carbohydrate फेट प्रोटीन विटामिन मिन्रल एंड रफिज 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 और डेट्रिफाइबर जैसे कि मैं नहीं कुता है मैं आपको सर्फ carbohydrate एंड फेट पढ़ाँगा चलिया carbohydrate पढ़ लेते हैं अब carbohydrate प्रोटेट आइनरजी तो और तो यूर बोडी यह हमारी पोडी को ताकत देता है विच टीप इड गौं थूआउंट दे यह ताकत देता है पूरे दिन के लिए पूरे जन के लिए, ठीक है, ठीक है, there are two major types of carbohydrate in food, sugar and starch, दो तरीके, दो में तरीके के, मैंले दो ही तरीके के carbohydrate होते है, वह होता है, sugar and starch, सबस्क्राइल हम बात करेंगे, sugar, sugar is also called as simple carbohydrate, sugar को हाँ, simple carbohydrate भी कहते है, अब है, starch, starch is also complex carbohydrate, starch जो होता है, वह complex carbohydrate होता है, उसका दूसरा नाम है complex carbohydrate, अगर यह one word में आजाए तो आप लिखेंगे, starch is also known as complex carbohydrate और sugar का simple, starch is also known as complex carbohydrate, plant store energy in the form of starch, rice, when we eat plant product containing sugar and starch are digestive system, break them down into glucose, this glucose which is simplest form of sugar is then absorbed into the blood and provide us energy, energy कैसे आती है, जैसे की carbohydrate, जैसे की आपने फ्लोर ले लिया, रोटी बनाए खा रहे हो, तो glucose बन जाता है, सबसे, मतलब सबसे लूज चीज, जबा चबा चबा गे, मतलब वह पानी पानी सा बन जाता है, ग्लूकोज, शुगर का सिम्प्लेस फॉर्म, और वही खून में मिल जाता है, अपना जो ब्रड़ होता है, और वह अमें फिर ताकत देता है, या पर एक्टिविटी है, हम कार्बोएड़ीट को कैसे पहचान है, आप वह पढ़ लीजिएगा, मैं फैट पढ़ाऊंगा, फैट तो प्रोवाइड असेनर्जी, देया, टू टाइप, प्रोटीन होता है, पर एक में प्रोटीन तो बहुत सार होता है, ये फैट होता है, ये भी में ताकत देता है। और इसके two types होता है, Saturated है, UNSaturated, Saturated मतलब जमा होआ और UNSaturated मतलब नहीं जमा होआ, जो room temperature होता है, saturated उसमें जमा होआ होता है, और जो रूम टेंपरेचर नहीं होता वाद रूम टेंपरेचर पर पिगल जाता है तो वह होता है अंसैचुरेटर एक्जामपल यह सब एक्जामपल है फैट के एक्जामपल है फैट के मीट, ऑईल, घी, नट, बटर एच चाहते हैं तो फैट आर एसेंशिल फोर आर बोड़ी एटिंग तू मच ओफ फूड आइटम रिच इन फैट कें हम, कें हम, कें हम, कें भी हम, एक्सेज बोड़ी फैट लेट तो अ कंडिशन कॉल्ड ओबेसिटी, ओबेसिटी में अल्सो लीड होट डिसी मतलब हमें ज्यादा फैट नही ज्यादा फैट खाते हैं उन्हें प्रोब्लम हो सकती है लागर ज्यादा कौता हैं ऐगर ज्यादा खाओ तो आपको मुत्त हों और बाल आपको सब्रूबलम आ स्थीएर एसलिए सब जो अथे लैउल तेबल है वहम देख लीजिए उसमें दिखाएगा कि सबस्यादा मैं क्या खाना चाहिए वैसे सबस्यादा मैं खाना चाहिए फैट भी खाना चाहिए पर वो कम तो लाइक शेयर साथ कर दिजा है पर इस प्रोटीन और विटामेंश की वीडियो देखने के लिए क्लिक करके और पर बटन दवाद दीजिए थेंक यू